Punjab Kesari में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। इस वक्त हरियाणा के पूर्व मंत्री तथा कांग्रेस की दिग्गज नेता Geeta Bhukkal जी हमारे साथ मौजूद है, बातचीत करेंगे। मैम, आपका स्वागत है Punjab Kesari में।
जी धन्यवाद जी।
मैम, जिस प्रकार से सेशन की शुरुआत हुई, राज्यपाल का अभिभाषण हुआ पहले दिन, आप क्या कहेंगे?
देखिए, महामहिम राज्यपाल महोदय का आज अभिभाषण हुआ, उसके बाद ऑबिचुरी हुई और महामहिम राज्यपाल महोदय के अभिभाषण पर कल से चर्चा शुरू होगी। जैसा कि उन्होंने पढ़ा, बहुत ज़्यादा अचीवमेंट्स गवर्नमेंट अपनी गिनवा नहीं पाई। हम सोच रहे थे कि बेरोज़गार युवाओं के लिए कुछ ना कुछ जॉब्स की अनाउंसमेंट इसमें होगी और बेरोज़गारी भत्ते की कोई घोषणा होगी, किसानों की जो फसल बर्बादी हुई है उसमें गिरदावरी के स्पेशल कोई आदेश होंगे तो बढ़ा हुआ मुआवजा उनको कुछ ऐसा मिलेगा। एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को लेकर हम लोग ढूंढ रहे थे कि शायद कोरोना की वजह से लंबे समय तक हमारी शिक्षण संस्थाएं बंद थी, उनकी वजह से आज तक उनको लैपटॉप, आईपैड, कॉपी, किताबें नहीं मिल पाई। अब स्कूल खुले हैं तो कुछ न्यू स्कूल्स की अनाउंसमेंट होगी या नई जो वैकेंसीज़ हैं उसको लेकर कोई भर्ती होगी। तो कहा कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, तो सबका साथ तो खासतौर से जो हमारे क्षेत्र हैं जहाँ से कांग्रेस के विधायक हैं उनके साथ कहीं ना कहीं हमें भेदभाव होता हुआ नजर आया। सोशल जस्टिस स्कीम्स में भी कुछ बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं किया। वेलफेयर ऑफ SCBC विभाग का मैं देख रही थी, आज भी इसमें भी शेड्यूल कास्ट कमीशन के गठन का कोई जिक्र नहीं किया गया है, जबकि आज चर्चा थी कि शेड्यूल कास्ट कमीशन के गठन की बात हो, सफाई कर्मचारियों के कमीशन की गठन की बात हो, या फिर कोरोना की मार झेल रहे इस समय हमारे जो युवा हैं जो जॉब की इंतज़ार कर रहे थे, और साथ ही साथ में हम इसमें देख रहे थे लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो बद से बदतर हुई है। तो इसको लेकर कुछ अचीवमेंट्स गिनवाई जाएंगी। अचीवमेंट्स में नए मेडिकल कॉलेजेस हम ढूंढ रहे थे, उसमें कहा है कि हर जिले में नया मेडिकल कॉलेज खोला जाएगा, ऐसी उसमें चर्चा है। लेकिन सरकार का लंबा समय हो गया, अब तक देखा है कि कोई भी ज़्यादातर मेडिकल कॉलेज जो बने हैं, अगर बाई चांस एक आधा बना भी है उसमें स्टाफ नहीं है, डायरेक्टर्स जो हैं वर्किंग लगे हुए हैं। और ख़ास तौर से मेडिकल एजुकेशन की ज़रूरत हमें इसलिए महसूस होती है कि यूक्रेन में जो इस समय स्थिति है, बड़ा दुख हुआ कि हमारे बच्चे जो है मेडिकल की शिक्षा, MBBS की शिक्षा पाने के लिए बाहर गए हुए हैं। 20,000 के करीब भारत देश के, और जिसमें से 2,000 से ज़्यादा बच्चे, जिसमें मेरे विधानसभा क्षेत्र झज्जर के भी बच्चे हैं, वो शिक्षा के लिए गए हैं। तो सरकार को इसमें सबसे बड़ा प्रोविज़न अब राज्यपाल महोदय को भी कहना चाहिए था, और आने वाले बजट में भी जो इनका वायदा है हर जिले में नया मेडिकल कॉलेज, और मेडिकल कॉलेज खोलने के साथ साथ केवल बात बिल्डिंग की नहीं है, उसमें प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर्स, डायरेक्टर्स और सभी की नियुक्ति होनी चाहिए और मेडिकल सीट्स बढ़ाई जानी चाहिए। इसका प्रावधान महामहिम राज्यपाल महोदय के अभिभाषण में ज़रूर होना चाहिए था, जो कि कहीं ना कहीं मिसिंग था। ठीक है, मंदिर आप बना रहे हैं, हम मंदिर बनाने के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन आप अच्छे शिक्षण संस्थान, अच्छे मेडिकल इंस्टीट्यूट्स, अच्छे हॉस्पिटल्स, जो शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स की कमी है, शॉर्टेज ऑफ पैरामेडिक्स की कमी है, तो अतिशीघ्र आप नर्सिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज खोलें ताकि यहाँ पर हरियाणा के लोगों को सुविधा मिल सके।
मैम, बजट सत्र है, मुख्यमंत्री वित्त मंत्री भी हैं, कैसे बजट की उम्मीद आप करते हैं?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं वित्त मंत्री भी हैं, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा चर्चा की और उम्मीद करते हैं हरियाणा प्रदेश के लिए बहुत अच्छा बजट आना चाहिए जो कि जनहित के में होना चाहिए। लेकिन महंगाई की मार झेल रहा हमारा हरियाणा और पूरा देश भर इस समय, चाहे वो पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, रसोई गैस के बढ़ रहे हैं, खाने के तेल के बढ़ रहे हैं, और ओवरऑल आप देखा जाए तो महंगाई जो है वो चरम सीमा पर है। बहुत सारे लोग हैं जिनका कि रोज़गार छूट गया है, इंडस्ट्रीज़ फैक्ट्रीज़ बंद हो गई हैं। तो हम बजट में चाहते हैं कि बेरोज़गार युवाओं के लिए बेरोज़गारी भत्ता बहुत ज़्यादा बढ़ाकर दिया जाए, सक्षम के तहत सभी युवाओं को रोज़गार देने की बात की जाए, रोज़गार के पोर्टल खोले जाएं, जो स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्रीज़ हैं जिनके लिए युवा अगर वो लोन मांगते हैं तो उनको सस्ती किश्तों पे SMCs को जो है उनको दिया जाना चाहिए, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को अपग्रेड किया जाना चाहिए। और बजट में सबसे ज़रूरी तो ये प्रावधान है कि जो हमारी 46,000 से ज़्यादा वैकेंसी स्कूली शिक्षा में है केवल मात्र, उनकी पोस्ट को सैंक्शन करके उनको जल्दी से जल्दी भरा जाए। हमारे डॉक्टर्स के जो और पैरामेडिक्स के कुल मिलाकर जो 10,000 से ज़्यादा पद खाली हैं, जिसमें सारे के सारे स्पेशलिस्ट खाली हैं और डॉक्टर्स की बहुत बड़ी संख्या खाली है, अति शीघ्र उन पदों को भरने के लिए सरकार ये तय कर ले कि HPSC से करेंगे कि उससे परव्यू से बाहर करेंगे। और जो कोरोना वॉरियर्स हैं, विशेष तौर से डॉक्टर्स या जिन्होंने कोरोना में सेवा दी है, उनको और ज़्यादा स्पेशल ग्रेड दिया जाए। और नूह मेवात जैसा माइनॉरिटी जिला जो एस्पिरेंट जिला है उसमें स्पेशल सुविधा दी जाए। अभी कुछ लोगों ने हमें कहा कि गेस्ट टीचर्स को 10,000 रुपये एक्स्ट्रा दिया जाएगा, तो गेस्ट टीचर के अलावा जो रेगुलर स्टाफ लगा हुआ है, डॉक्टर्स हैं, टीचर्स हैं या जो अपनी सेवाएं वहाँ पर दे रहे हैं, उनको भी स्पेशल पैकेज मिलना चाहिए। महिलाओं के लिए बसों की बार बार बात हुई है, वैसे बसेस जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उसके बेड़े में बसों की संख्या कम हुई है। सरकार ने आने के बाद कोई भी उस बसों के बेड़े में नहीं, क्योंकि मैं धरने पे भी गई थी, उन्होंने कहा कि नई बसेस नहीं आई हैं, तो नई बसेस आनी चाहिए और उसमें स्पेशल वुमेन्स के लिए बसेस चलनी चाहिए, बहन बेटियों के लिए कॉलेजेस के लिए अलग से ट्रांसपोर्टेशन बसेस की व्यवस्था होनी चाहिए। और महिलाओं के साथ जो बद से बदतर स्थिति हो रही है, crime against women is increasing like anything, तो उसके लिए भी महिलाओं को स्पेशल सुविधा देने का काम इस सरकार को करना चाहिए।
BMB पर आपका क्या वर्जन है?
देखिए, BBMB पर, भाखड़ा व्यास मैनेजमेंट पर इसी वजह पहले हमारे जो मेंबर होते थे हमेशा से, इस सरकार ने हमारा जो मेंबर नहीं हुआ कभी भी इन्होंने इस पर ऑब्जेक्शन नहीं उठाया। आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने हमेशा ये कहा कि हमारे हकों का, चाहे वो SYL के पानी की बात थी जो कि सुप्रीम कोर्ट से हम केस जीत चुके हैं, हमारे फेवर में हो चुका है, उसके बाद भी लाइफ लाइन जो हमारी है पानी का हिस्सा हमें नहीं मिल रहा है। अब BBMB के हमारे को उससे बाहर कर दिया गया है, तो ये हरियाणा के हकों पर पूरा कुठाराघात है और इसमें सरकार पूरी तरह से फेल हुई है। इसकी लड़ाई सबको मिलकर लड़नी चाहिए। और आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने कहा है कि इस पे आपको ऑल पार्टी मीटिंग भी बुलाकर उसमें सलाह लेनी चाहिए। हम हमारे हक का जो पानी है, हरियाणा के हक का पानी, कतई भी सरकार की कमियों की वजह से जाने नहीं देंगे।
धन्यवाद। तो ये हैं Geeta Bhukkal जी, पूर्व मंत्री हैं, कांग्रेस की दिग्गज नेता हैं। इनका कहना है कि अगर हरियाणा के अंदर मेडिकल कॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा खोले जाएं तो निसंदेह यूक्रेन जैसी घटना की पुनरावृत्ति ना हो। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, Punjab Kesari टीवी, चंडीगढ़।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।